Hello everyone, UPPCS PT target के आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। चलिए पहला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, भारत में जलोढ़ मृदा का विस्तार लगभग 15 लाख वर्ग किलोमीटर तक है। और दूसरा कथन, जलोढ़ मृदा में ह्यूमस की अधिकता और पोटाश की कमी पाई जाती है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा है, कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक ना ही दो। तो सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। भारत में सबसे अधिक भूभाग पर लगभग 15 लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल पर जलोढ़ मृदा का विस्तार पाया जाता है, इसलिए कथन एक सही है। जलोढ़ मृदा में पोटाश और चूने की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है, जबकि फास्फोरस, नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है, इसलिए कथन दो गलत है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सामाजिक वानिकी को किस पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया? चौथी, पांचवी, छठी या फिर सातवीं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, छठी। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। सामाजिक वानिकी के तहत सार्वजनिक व निजी भूमि पर वृक्षारोपण को प्रोत्साहित किया जाता है। वर्ष 1976 में राष्ट्रीय कृषि आयोग द्वारा इसके लिए सुझाव दिया गया था। मूल रूप से इस कार्यक्रम की शुरुआत वर्ष 1978 में की गई थी। 1980 में इसे छठी पंचवर्षीय योजना का अंग बना दिया गया। चलिए नेक्स्ट सवाल। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता काली मृदा की नहीं है? ए, इस मृदा का निर्माण लावा पदार्थों के विखंडन से हुआ है। दो, इस मृदा की गहराई कम होती है और ये सरंध्र युक्त होती है। सी, ये भारत की तीसरी प्रमुख मृदा है। या फिर डी, इस मृदा की जलधारण क्षमता बहुत अधिक होती है जिससे सिंचाई की आवश्यकता कम पड़ती है। तो सही जवाब है ऑप्शन बी, इस मृदा की गहराई कम होती है और ये सरंध्र युक्त होती है। काली मृदा या रेगुर मृदा का विस्तार महाराष्ट्र के दक्कन ट्रैप के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र, मध्य प्रदेश के मालवा पठार और गुजरात के काठियावाड़ प्रायद्वीप में है। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक के पठारी क्षेत्रों में भी इसका विस्तार पाया जाता है। ये मृदा अत्यधिक गहरी और अपारगम्य होती है। ये मृदा कपास, गन्ना और प्याज की खेती के लिए सर्वाधिक अनुकूल होती है। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पति 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है? अर्जुन, शहतूत, टीक या फिर कैल? जवाब है ऑप्शन डी, कैल। कैल, साइडर, होलक आदि अर्ध सदाबहार वनस्पति के अंतर्गत आते हैं। ये वनस्पतियां 200 से 250 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती हैं। विकल्प में दी गई अन्य वनस्पतियां उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनस्पति के अंतर्गत आती हैं। ये वनस्पतियां 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती हैं। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वर्ष 2021 की वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार देश का कुल वनावरण 7,13,780 वर्ग किलोमीटर है। और दो, भारत की पहली वन सर्वेक्षण रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित की गई थी। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा है कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक न ही दो। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो। चलिए व्याख्या देखते हैं। वर्ष 2021 की वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार देश का कुल वनावरण 7,13,789 वर्ग किलोमीटर है, इसलिए कथन एक गलत है।
भारत की पहली वन सर्वेक्षण रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित की गई थी, इसलिए कथन दो सही है। तो इस प्रकार विकल्प भी सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आते हैं? बिहार, झारखंड, ओडिशा या फिर छत्तीसगढ़? सही उत्तर होगा विकल्प डी, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के अधिकांश क्षेत्रों में 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच वर्षा होती है, जबकि बिहार, झारखंड और ओडिशा आदि राज्यों में 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच वर्षा होती है। मध्य भारत के अधिकांश क्षेत्रों में वर्षा का वितरण लगभग 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसून पूर्व वर्षा को चेरी ब्लॉसम के नाम से किस राज्य में जाना जाता है? कर्नाटक व केरल के तटीय क्षेत्रों में, पश्चिम बंगाल में, ओडिशा में या फिर असम में? सही जवाब है ऑप्शन ए, कर्नाटक व केरल के तटीय क्षेत्रों में। दरअसल मानसून पूर्व वर्षा कर्नाटक और केरल के तटीय क्षेत्रों में कॉफी की पैदावार के लिए विशेष सहायक होती है, इसलिए मानसून पूर्व होने वाली बारिश को यहाँ चेरी ब्लॉसम या कॉफी शावर कहते हैं। ये वर्षा भारत के दक्षिण पश्चिमी तट में आम के पकने में सहायक होती है, अतः इसे आम्र वर्षा या मैंगो शावर भी कहते हैं। अगला सवाल, लेटेराइट मृदा निम्नलिखित में से किसके उत्पादन के लिए आवश्यक होती है? गेहूं, रबड़, चाय या फिर कपास? जवाब है ऑप्शन बी, रबड़। लेटेराइट मृदा रबड़ और कॉफी की फसल के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। इस मृदा में सिनकोना, काजू, मोटे अनाजों और मसालों की भी खेती की जाती है। कृषि की दृष्टि से ये कम उपजाऊ मृदा होती है। ये मृदा उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। इस मृदा में जैव पदार्थ, नाइट्रोजन, फास्फोरस और कैल्शियम की कमी होती है। ये मृदा पश्चिमी घाट के पर्वतों के गिरिपद क्षेत्रों में एक लंबी पट्टी के रूप में केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र आदि क्षेत्रों में पाई जाती है। अगला प्रश्न, नीलगिरी, अन्नामलाई और पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले वनों को कहते हैं आर्द्र पर्णपाती वन, सदाबहार वन, शोलास वन या फिर आर्द्र शीतोष्ण वन। सही आंसर है ऑप्शन सी, शोलास वन। नीलगिरी, अन्नामलाई और पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्वतीय वनों को शोलास वन कहते हैं। ये वन सतपुड़ा और मैकाल श्रेणियों में भी पाए जाते हैं। इन वनों में मुख्य रूप से मैग्नोलिया, लैरेल, वेटल, एल्म आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, हिंद महासागरीय डायपोल को भारतीय नीनो के नाम से भी जाना जाता है। और कथन दो, हिंद महासागरीय डायपोल गर्मी के दिनों में उत्पन्न होते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों या फिर डी न तो एक न ही दो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। चलिए व्याख्या देखते हैं। गर्मी के दिनों में हिंद महासागर की जलीय सतह पर दो भिन्न क्षेत्रों में अलग अलग तापीय स्थिति उत्पन्न होती है, जिसे हिंद महासागरीय डायपोल की संज्ञा दी जाती है। हिंद महासागरीय डायपोल को भारतीय नीनो के नाम से भी जाना जाता है। ये एल नीनो को प्रभावित करता है, जिससे भारतीय मानसून प्रभावित होता है। इसलिए कथन एक और दो दोनों ही सही हैं। अगला और अंतिम सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है? ये 2021 के यूपीपीएससी में प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शंस हैं ए मानसून की वापसी, बी पश्चिमी विक्षोभ, सी चक्रवातीय अवदाब या फिर डी दक्षिण पश्चिम मानसून। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी पश्चिमी विक्षोभ।
शीतकाल में नवंबर से जनवरी तक भूमध्य सागर के शीतोष्ण चक्रवातों का भारत में आगमन होने के कारण वर्षा एवं तूफानी मौसम का आगमन होता है। इसे पछुआ विक्षोभ कहा जाता है। उत्तरी मैदानी भागों में पंजाब, हरियाणा से बिहार तक शीतकालीन वर्षा का ये प्रमुख कारण होता है। इससे रबी की फसल को विशेष लाभ होता है। तो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में इतना ही। हमारा एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए जय हिंद।